यहाँ पर सितंबर का महीना बहुत ही अच्छा था, जहां पर देखा जाए तो आपके एक से एक flagship processors अनाउंस हुए। सबसे पहले एप्पल ने अपना A19 Pro निकाला जो आईफोन 17 Pro में मिलना शुरू हो चुका है। इसके साथ ही मीडियाटेक ने भी यहाँ पे Dimensity 9500 बोला और बोला कि अपकमिंग ओप्पो के फाइंड डिवाइस में ये चीज देखने को मिलेगी। लेकिन जो सबसे बेहतरीन processor था वो तो अभी आना बाकी था और वो यहाँ पे लॉन्च होता है Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5। Yes, ये सबसे तगड़ा processor होता है और ऑलरेडी अनाउंसमेंट हो गया कि इंडिया के अंदर ये iQOO 15, OnePlus 15 और Xiaomi 17 में आपको देखने को मिलेगा और अगले साल क्या पता Galaxy S26 की लाइनअप में भी आ जाए। वेल, बात करें तो यहाँ पे snapdragon वाले बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और सबसे एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता सकता हूँ, आज के समय में पच्चीस हजार रुपए के सेगमेंट के ऊपर अगर आप देखेंगे तो सबसे पॉपुलर चिप यहाँ पे ऑलरेडी snapdragon होता है। तकरीबन 40% का मार्केट शेयर लेके बैठा हुआ है according to the latest CMR report, जहां पे पच्चीस हजार रुपए के ऊपर लोगों की फर्स्ट प्रायोरिटी Qualcomm Snapdragon जैसा चिप होता है। और यहाँ पे मैं सबको कंपेयर कर रहा हूं, यहाँ पर मैं एप्पल के चिप, मीडियाटेक, टेंसर, एक्सिनोस, इन सबसे आगे निकलता हुआ है Qualcomm Snapdragon. लेकिन बात करें तो Snapdragon 8 Gen 5 Elite, इसका नाम यहाँ पे ऐसा क्यों रखा गया? सबसे पहले तो एलीट वाली जो कैटेगरी थी ये प्रॉपर प्रीमियम कैटेगरी होती है आपके स्मार्टफोन processor की, जहां पे आपको हाई एंड चिप्स देखने को मिलती है, आपको सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस मिलेगी और इसीलिए इसे 8 एलीट कहा गया। और जनरेशन 5 इसलिए रखा गया, snapdragon 8 Gen 1 से लोगों ने रीब्रांडिंग करी थी, इससे पहले Snapdragon triple eight, eight sixty five ये सब आया करते थे और उसके बाद 8 Gen 1 वाली चीजों को कंटिन्यू करते गए। तो Snapdragon 8 सीरीज की फिफ्थ जनरेशन है जहां पे एलीट आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी और विद ओरायन कोर्स के साथ। इसके साथ ही बात करें तो ये चिप के साथ आपको काफी कमाल की चीजें देखने को मिली। सबसे पहले तो लेटेस्ट TSMC की 3nm process पे बेस्ड है, जिसका मतलब ये काफी ज्यादा एडवांस होने वाली है, जिसके अंदर आपकी जो बैटरी होती है वो भी काफी ज्यादा कम लेगी, प्लस हीटिंग भी कम निकालेगी और आपको एडवांस परफॉर्मेंस निकालेगी। इसके साथ ही यहाँ पर आपको 8 कोर्स देखने को मिलेंगे, दो आपके होंगे प्राइम कोर्स और 6 होंगे आपके परफॉर्मेंस कोर्स, और मैक्सिमम जो क्लॉक स्पीड होगी वो 4.6 GHz तक जा सकती है, जो कि already one of the fastest होती है आपके मोबाइल फोन के चिप के अंदर। और सिर्फ इतनी ही बात नहीं है, यहाँ पे ख्याल रखा गया है आपके Adreno GPU का भी, जहां पे आप हाई FPS gaming का मजा ले पाएंगे, जिसका मतलब है कि ऑलमोस्ट 165 FPS gaming with ray tracing enabled Genshin Impact जैसे गेम में तो वो चीज भी पॉसिबल हो सकती है। यहां तक कि ये भी प्रॉमिस किया गया कि ये एडवांस वीडियो codec को भी सपोर्ट करेगा APV, जिसके अंदर आप नियरली लॉसलेस वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे अपने मोबाइल फोन से, और जिसके अंदर इतनी ज्यादा डिटेल होगी अगर किसी को अगर पोस्ट प्रोसेसिंग करनी है, उसके अंदर हैवी editing करनी है तो वो चीज करना भी पॉसिबल है। और इवन बात करें NPU की, यहाँ पे आपको हेक्सागन NPU देखने को मिलता है, जिसके अंदर आप अप टू 45 टॉप्स पे इसको रन कर सकते हैं। कहने का मतलब इधर ये कि यहाँ पे जो 45 टॉप्स की जो परफॉर्मेंस होगी वो देखने को मिलेगी आपके मोबाइल फोन में। ऑलरेडी ये आपको इसके एक्स एलीट वाले में पहले भी देखने को मिलता था, जो कि विंडोज को पायलट प्लस पीसी चलाने के लिए जरूरी है, लेकिन ये 45 टॉप्स की जो परफॉर्मेंस होती है ये आपके मोबाइल फोन में ला गया है, जिसका बेनिफिट इधर ये रहेगा कि आपको अगर मोबाइल फोन में एआई वाले टास्क करने वो तो आप कर पाएंगे, लेकिन डिवाइस को अगर इंटरनेट की कनेक्टिविटी नहीं है तब भी कई सारी लोकल चीजें यहाँ पे एआई की परफॉर्म कर लेगा। इवन बात की जाए तो यहाँ पे आपको एजेंटिक एआई का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। और जिन लोगों को नहीं पता एजेंटिक एआई क्या होती है, वो सिंपल सी बात यह कि यहाँ पे मोबाइल फोन के अंदर ऐप रहेगी या कोई भी आपका वेबसाइट रहेगी, वहां पे जाना, कहाँ पे क्या ऑप्शन उधर क्लिक करना, ये सारी चीजें ऑटोमेटिकली कर पाना, ये एजेंटिक एआई का काम होता है। यानी कि सिंपल सी बात है, मान लीजिए अगर आपको अगर एक फिल्म की टिकट बुक करनी है तो ऑटोमेटिकली वेबसाइट पे जाएगा और आपसे पूछ लेगा कौन सी फिल्म, कौन सा शो, कौन से थिएटर में, और बाकी सारी चीजें आपके बिहाफ पे वो भर देगा, सही बटन पे क्लिक कर देगा और आपसे वो अप्रूवल ले लेगा कि आपको यहाँ पे लेना है कि नहीं लेना है, और सारी की सारी चीजें बैकएंड में यहाँ पे कर लेगा। ये होता है फायदा एजेंटिक एआई का। आपको अलग अलग ऐप में जाके अलग अलग चीजें करने की जरूरत नहीं है। एआई हर ऐप को बैकग्राउंड में खोल के सही जगह क्लिक करके ये पता लगा सकते हैं कि कौन सी चीज सही जगह है, और ये काम आपको यहाँ देखने को मिलेगा। इस तरीके के फीचर बिल्ट इन हो रहे हैं। यहाँ तक की बात करें तो एडवांस Professional Video codec का सपोर्ट है, लेकिन वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ साथ फोटोग्राफी में आप रियल टाइम में इमेज कैसी ले पा रहे हैं उसका भी, यानी कि रियल टाइम के अंदर अगर आप हाई एस जूम को यूज कर रहे हैं, ट्वेंटी एक्स जूम भी ले रहे हैं, तो आपको डिस्प्ले पर ही आपको काफी क्लियर आपको इमेजेस देखने को मिलेंगे और काफी क्लियर फोटोग्राफ यहाँ पे आप देख पाएंगे। तो ये भी काफी एडवांस चीज होती है। इसके साथ ही बात की जाए तो ये snapdragon के X85 modem के साथ आ रहा है, जिसके अंदर आपको पीक डाउनलोड स्पीड 10 Gbps की देखने को मिलेगी। और हाँ, ये already one of the fastest हो जाता है डाउनलोड्स और अपलोड स्पीड में विद power efficiency के साथ, और Wi-Fi 7 के साथ कंपेटेबिलिटी भी आपको देखने को मिलती है। मार्केट में मौजूद जितनी भी चिप्स हैं उनके अंदर जो 5G modem है ना, उनमें से सबसे बेहतरीन 5G modem Snapdragon अपने फोन्स के अंदर डालकर देता है। यानी कि आपको हाई performance मिलेगी, हाई स्पीड मिलेगी और आप एक हाई performance का मजा ले पाएंगे। ये कुछ चीजें हैं अच्छी यहाँ पे। इसके साथ ही फाइनली बात करें तो कैमरा में ये up to triple two hundred megapixel cameras को सपोर्ट कर सकता है। डॉल्बी विजन में 8K वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है, स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्डिंग है, ये सारी चीजें। और डेफिनेटली बात की जाए तो ये कुछ ऐसे एडवांस चीजें जो इसे काफी ज्यादा यहाँ पे फ्यूचर प्रूफ बना देती है। प्लस एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अगर मैं इसे कंपेयर करूं एप्पल की A19 Pro और Dimensity 9500 के साथ, तो ऑलरेडी A19 Pro को यहाँ पे ऑलरेडी हर मामले में बीट कर सकता है। A19 Pro के पास एक एडवांटेज रहता है कि iOS का ऑप्टिमाइजेशन है, अगर वो चीज अगर उससे चली जाए तो यहाँ पे A19 Pro Snapdragon 8 Elite Gen 5 के नजदीक बिल्कुल भी नहीं आता। रॉ performance 8 Elite Gen 5 की बहुत एडवांस है, सिंगल कोर performance भी ज्यादा है, मल्टी कोर भी ज्यादा है, और यहाँ पे थर्मल एफिशिएंसी का भी ख्याल रखा गया, को, कोई भी थर्मल थ्रॉटलिंग नहीं होगी क्योंकि चिप के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर mobile phone companies proper cooling, proper vapour chamber cooling डाले, सारी चीजें बेहतरीन करे ना, तो आपको एक बेहतरीन एक्सपीरियंस देखने को मिल सकता है। और Dimensity 9500 देखा जाए तो ऐसा लग रहा था कि यहाँ पे लग रहा है कि A19 Pro को बीट कर देगा और snapdragon के नजदीक आएगा। अब देख के लग रहा है कि थोड़ा सा पीछे रह गया, चाहे मैं बात करूं 5G modem में, चाहे मैं बात करूं एआई की performance में, चाहे बात करूं GPU में जो कि सिर्फ 120 एफपीएस ray tracing को सपोर्ट कर रहा है, या फिर बात करूं आपके यहाँ पे सिंगल कोर परफॉर्मेंस या मल्टी कोर परफॉर्मेंस में, यहाँ पे थोड़ा सा पीछे होता हुआ जा रहा है। इसके साथ ही बात है कि MediaTek Dimensity 9500 आपको सिर्फ कुल लिमिटेड फोन्स में देखने को मिलेगा। अपकमिंग ओप्पो का कोई फोन होगा आएगा या वीवो का फोन आएगा। लेकिन Snapdragon 8 Elite Gen 5 के बारे में बात यह रहेगी कि आपको मल्टीपल फोन्स के ऑलरेडी अनाउंस हो गए, Xiaomi 17, OnePlus 15, iQOO 15। iQOO 15 one of the first phone हो सकता है जो इंडिया में सबसे पहले लॉन्च हो। Realme GT8 Pro भी एक फोन होगा जो कि इसी साल लॉन्च होगा और OnePlus 15 भी इसी साल लॉन्च होगा और सैमसंग का S26 अगले साल आएगा। और भी कुछ फोन्स के साथ ये चिप आपको मार्केट में देखने को मिलेगी और ऑलरेडी जो पेनिट्रेशन होगा Snapdragon 8 Elite Gen 5 का वो यहाँ देखने को मिलेगा, जिसका मतलब ये कि अगर आपको top of the line performance चाहिए, टॉप ऑफ द लाइन काम करना है, तो उसके लिए आपको एक ऐसा चिप देखने को मिलेगा जो आपका लंबे समय तक साथ दे और फ्यूचर प्रूफिंग के साथ आएगा, जिसके अंदर आप आने वाले फ्यूचर में अगर कंपनीज अगर अपडेट से नए एआई फीचर डालती तो वो ये चिप सपोर्ट करेगी और नई ऐप्स अगर बिल्ट होती है उनको अगर एक्स्ट्रा एआई की जरूरत होती है तो उसका भी आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा, जिस कारण से ये चिप आपकी काफी ज्यादा फ्यूचर प्रूफ हो जाती है। लेकिन अब बात करते हैं कि यहाँ पे 8 Elite Gen 5 तो आपकी top of the line top tier chip हो गई जो फ्लैगशिप में आने वाली है। लेकिन फ्लैगशिप किलर का क्या? वेल फ्लैगशिप किलर के भी qualcomm snapdragon ने नई चिप अनाउंस करी जिसका नाम है Snapdragon 8 Gen 5। यस, इसमें 8 एलीट नहीं है, ये 8 Gen 5 है, लेकिन इसमें भी ओरायन कोर है। इसको ऑफिशियली टीज किया गया, लॉन्च नहीं किया गया। इसका लॉन्च कुछ समय बाद आपको देखने को मिलेगा। हालांकि 8 Gen 5 के साथ हो सकता है आपको जो फ्लैगशिप किलर वाली जो कैटेगरी रहती है वहां देखने को मिले, यानी कि top of the line performance at affordable price. तो इस चिप का भी यहाँ पे हम वेट कर सकते हैं। लेकिन इसी के साथ ही snapdragon ने काफी इंटरेस्टिंग चिप निकाली और उस चिप का नाम था Snapdragon X2 Elite, जिसके अंदर X2 Elite Extreme और X2 Elite के दो वर्जन देखने को मिलते हैं। देखो सिंपल सी बात है कि last year Snapdragon X Elite आया था, ये आया था आपके लैपटॉप के लिए और उन्हीं लैपटॉप चिप्स का नेक्स्ट जनरेशन निकाली जो प्रॉपर लगता है कि वर्जन 2.0 है, जिसके अंदर आपको हर एक चीज के अंदर काम किया गया। यानी कि इस बार ये लोग अपनी Snapdragon X2 Elite के अंदर 24 आवर्स की बैटरी लाइफ प्रॉमिस नहीं कर रहे, यहाँ पे multi day battery life promise कर रहे हैं, जो इससे पहले विंडोज में हमने कभी नहीं सुना था कि एक दिन से ज्यादा कब यूज कर लोगे लैपटॉप, लेकिन multi day battery life finally laptop में यहाँ पे पॉसिबल होगी। इसके साथ ही यहाँ पे GPU को भी काफी एडवांस किया गया है कि आपके हैवी gaming यहाँ पे कर ले, जिसका मतलब है कि थिन एंड लाइट में कभी हमने सोचा नहीं था कि gaming कर पाना पॉसिबल होगा, लेकिन GTA 5, Cyberpunk जैसे गेम्स के साथ ये चिप आपको और ज्यादा हाई FPS प्रोवाइड कर रही है, वो भी thin and light laptop Windows के अंदर। ये काफी कमाल की चीज है। इसके साथ ही यहाँ पे NPU के अंदर काम किया गया और जो तीनों ही चिप्स निकाली गई है ना, इनके अंदर 80 टॉप्स आपको देखने को मिलता है NPU, जो कि ऑलरेडी गेम चेंजर है इंडस्ट्री में। इंडस्ट्री में आज के समय में थिन एंड लाइट में सबसे ज्यादा जो टॉप्स होते हैं वो AMD देता है 50 टॉप्स। यहाँ पे Snapdragon X2 Elite 80 टॉप्स पे आ गया है और ऑलरेडी विंडोज को पायलट प्लस पीसी को चलाने के लिए 40 टॉप्स की जरूरत पड़ती है। तो आप समझ सकते हैं कि रिक्वायरमेंट 40 टॉप्स के, लेकिन ये ऑलरेडी डबल दे रहे हैं, तो इससे आपकी जो फ्यूचर प्रूफिंग होती है वो हो जाती है। यानी कि विंडोज का कोई एआई फीचर चलाने है या कोई ऐप चलानी है जिसके अंदर एआई चल रही है या फिर कोई मॉडल आपको लोकली रन करना है, वो चीज यहाँ पे पॉसिबल होगी। तो ये कुछ एडवांटेज है। इसके साथ ही Wi-Fi 7, इन सब का भी सपोर्ट देखने को मिल रहा है। और पहली वाली जनरेशन में जो प्रॉब्लम, जो छोटी छोटी चीजें थी, उन सबको सॉल्व करके एक मोर रिफाइंड और एक बेटर प्रोडक्ट देने की कोशिश की गई है। इवन यहाँ पे आप नॉन ARM compatible app को भी चलाएंगे तो वो भी आपकी बहुत अच्छे तरीके से चलेगी, क्योंकि इंडिविजुअली वर्चुअलाइजेशन पर भी काम किया गया, प्लस जो यहाँ पे कोर्स होते हैं उनकी भी काफी ज्यादा पावरफुल रखा गया है, जिस कारण से यहाँ पे चिप इस लेवल की कि जो इमुलेशन होता है, जो पुराने विंडोज के सॉफ्टवेयर जो इमुलेशन का यूज करके चलेंगे उनमें भी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। ये एक अच्छी बात है। यानी कि सिंपल सी बात है कि आपको एक हाई एंड परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी Snapdragon X2 Elite series के साथ। इवन कुछ खास बात है Snapdragon X2 Elite के साथ कि जो X2 Elite Extreme होगी उसके अंदर आपको 18 कोर्स देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर 12 प्राइम 6 परफॉर्मेंस कोर्स होंगे। यस, ये X2 Elite Extreme के अंदर होगा, जिसके अंदर जो प्राइम कोर्स के अंदर जो सबसे ज्यादा हाई परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी वो मिलेगी 5 गीगाहर्ट्ज की, जो ऑलरेडी यहाँ पे बहुत ज्यादा होता है। और ऑलरेडी ये किसी भी ARM chip including Apple हो गई उससे ज्यादा पावरफुल हो जाते हैं यहाँ पे। और ये chip already one of the fastest ARM architecture वाली चिप हो जाती है। ये चीज इसकी खास बात है। इसके साथ ही यहाँ पे दो Snapdragon X2 Elite निकाली, एक X2 Elite के अंदर आपको 18 कोर है और एक में 12 कोर है। जो नॉर्मल X2 Elite है वहां पे 4.7 गीगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड रखी गई है टॉप, और जो यहाँ पे Snapdragon X2 Elite है रेगुलर वाला वहां पे 4.4 गीगाहर्ट्ज की टॉप स्पीड है। इसी के साथ ही Adreno GPU में DirectX 12.2 का सपोर्ट है, तो DirectX के गेम चलाएगा, Vulkan API के गेम चलाएगा और OpenCL के गेम चलाएगा। और इवन ये 4K 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट को भी सपोर्ट कर सकती है ये चिप यहाँ पे। और इवन यहाँ पे Snapdragon X75 5G modem का सपोर्ट है, तो 5G कैपेबिलिटीज अगर किसी लैपटॉप में चाहिए तो उसके साथ भी काफी हाई परफॉर्मेंस यहाँ पे डिलीवर कर सकता है। और सिक्योरिटी के अंदर माइक्रोसॉफ्ट प्लूटोन का भी सपोर्ट है, जिसके अंदर आपको जो हार्डवेयर लेवल की सिक्योरिटी वो देखने को मिलती है। कहने का मतलब ये सिंपल सी बात है कि यहाँ पे विंडोज पीसी के अंदर जो नेक्स्ट रिवोल्यूशन स्टार्ट किया था लास्ट स्नैपड्रैगन X Elite के साथ, फिर Snapdragon X Plus Snapdragon X को इंट्रोड्यूस किया, उसके बाद उसी जनरेशन में कंटिन्यू करके X2 Elite Extreme, X2 Elite और नई चिप्स को लेकर आए, जिसके अंदर हाई परफॉर्मेंस भी आपको देखने को मिलेगी और आपको थर्मल एफिशिएंसी भी देखने को मिलेगी और सारी की सारी चीजें आप ऑन डिवाइस बैटरी के साथ भी कर पाएंगे। तो ये कुछ एडवांस चीजें रहती है और देख के अच्छा लगता है कि snapdragon यहाँ पे बहुत तेजी से काम कर रहा है आपके पीसी डिवीजन के अंदर। अब देखने वाली बात है कि बाकी सारी कंपनीज के पीसीज को कब अनवील करती है और कौन कौन से OEM होते हैं जो Snapdragon X2 Elite series के साथ अपने पीसीज को यहाँ पे इंडिया के मार्केट के अंदर लाते हैं। यहाँ पे रिसेंट सेल के अंदर Snapdragon X के लैपटॉप्स ऑलरेडी 50,000 के सेगमेंट में आ गए थे, लेकिन X2 सीरीज अगर मार्केट में आ रही है तो ये भी काफी बड़ा एडवांटेज हो सकता है। देखते हैं यहाँ पे और क्या चीजें रहती है, लेकिन देख के अच्छा लगा कि snapdragon वाले बिल्कुल भी हार नहीं मान रहे और लगातार अपने चिप्स को बेटर करते जा रहे हैं, पुरानी प्रॉब्लम्स को फिक्स करते जा रहे हैं और एक बेहतरीन चिप और बेहतरीन प्रोडक्ट आपको यहाँ पे फाइनली डिलीवर कर रहे हैं। देखते हैं फ्यूचर क्या रहता है snapdragon का पीसी के अंदर। बाकी ओवरऑल ये कहानी होती कुछ Snapdragon X2 Elite की, Snapdragon 8 Elite Generation 5 की, जो यहाँ पे मैंने आपके साथ डिस्कस करी। आप लोगों को ये चिप्स यहाँ पे कैसे लगे नीचे कमेंट में बताइए। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.